नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का The Study Line में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग बीपीएससी का प्रीवियस ईयर्स पूछे गए क्वेश्चंस को कवर करेंगे और इसमें हम लोग हिस्ट्री का जीके कवर करेंगे। साथ ही साथ इसमें मैं आपको एक्स्ट्रा फैक्ट बताऊंगा जो कि एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये सीरीज अच्छा लगेगा और आप लोग चेकआउट कीजिए कि अगर आपके एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आता तो क्या आप ये सही कर पाते। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किस हड़प्पन नगर में जुते हुए खेतों के निशान मिले हैं? ऑप्शन आपके सामने इस प्रकार है, कालीबंगन, धोलावीरा, मोहनजोदड़ो या लोथल। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, कालीबंगन। कालीबंगन जो है ये एक सिंधु सभ्यता का क्षेत्र है, ठीक है। आपको पता होगा कि सिंधु सभ्यता जो है इनकी खोज 1921 में हुई थी। कब हुई थी? 1921 में सिंधु सभ्यता की खोज हुई थी। किसने की थी? दयाराम साहनी ने की थी। बात करें कालीबंगन के बारे में तो कालीबंगन कहाँ पे पड़ता है? तो ये अपना राजस्थान में पड़ता है, ठीक है। कहाँ पे? राजस्थान में, भारत में पड़ता है। अगर बात करें ये मोहनजोदड़ो की, तो मोहनजोदड़ो में ये कांस्य की जो मूर्ति होती है, यानी कि नर्तकी की जो कांस्य की मूर्ति थी वो मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। अगला क्वेश्चन हम लोग बात करें, अगला है त्रिरत्न या तीन रत्न, जैसे सटीक ज्ञान, सच्ची आस्था और सटीक क्रिया, इनमें से किससे संबंधित है? ऑप्शन आपके इस प्रकार, आपके सामने इस प्रकार है, बौद्ध धर्म, हिंदू धर्म, जैन धर्म अथवा ईसाई धर्म। देखिए फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर आपको यहाँ पे ई भी मिलता है। ई में ई का क्या मतलब है? या तो ऑप्शन जो आपको ये चार दिया गया है इनमें से एक भी आंसर सही नहीं है, या फिर इसी में एक ऑब्लिक दे करके दिया गया है कि इनमें से जो है कम से कम दो आंसर सही हो, ठीक है, यानी कि एक से अधिक सही हो, ये आपको तब ई ई टिक करना है, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। जब एक से अधिक सही हो या फिर इनमें से कोई ना सही हो, ठीक है, तब आपको कौन सा ऑप्शन टिक करना है? ई नंबर टिक करना है, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा गया इसके बारे में, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि जैन धर्म। ये जो आप देख रहे हैं तीन रत्न, यानी कि सटीक ज्ञान, सच्ची आस्था, सटीक क्रिया, ये संबंधित है जैन धर्म से। चलिए जैन धर्म के बारे में कुछ आपको जानकारी देता हूँ। अगर आपसे पूछे कि जैन धर्म के जो संस्थापक है वो कौन है, तो वो ऋषभ देव थे, जो कि प्रथम जैन धर्म के तीर्थकर थे। वहीं बात करें जैन धर्म के अंतिम तीर्थकर कौन थे, तो महावीर थे। कौन? महावीर स्वामी। ध्यान ये रखिएगा फ्रेंड्स, जैन धर्म का जो वास्तविक संस्थापक माना जाता है वो महावीर स्वामी को ही माना जाता है, जो कि चौबीसवें तीर्थकर थे और जैन धर्म के अंतिम तीर्थकर थे। कौन? महावीर स्वामी, ठीक है। उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आई होगी। चलिए चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है, इनमें से किस शासक ने चतुर्थ बौद्ध संगति कश्मीर में आयोजित की? तो ये ऑप्शन आपके सामने इस प्रकार है, अशोक, अजातशत्रु, कनिष्क या फिर कालाशोक।
देखिए फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि कनिष्क। तो कनिष्क के शासन काल में चतुर्थ बौद्ध संगति कश्मीर में आयोजित की गई थी। कश्मीर में कहाँ पे की गई थी ये भी बहुत बार पूछा गया है। तो कुंडलवन, कौन सा? कुंडल वन में आयोजित किया गया था कश्मीर में। और किसके शासनकाल में? कनिष्क के शासनकाल में। अच्छा, उस समय अध्यक्ष कौन थे? तो वसुमित्र अध्यक्ष थे। ध्यान में रखिएगा, कौन थे? वसुमित्र अध्यक्ष थे चतुर्थ बौद्ध संगति में। चलिए मैं आपको आपको चारों संगत जो बौद्ध संगति हुआ है उनके बारे में कुछ जानकारी देता हूँ। अगर आपसे पूछे पहला संगति के बारे में कि प्रथम बौद्ध संगति कहाँ हुई थी, तो ये हुई थी राजगिरी में। किसके शासनकाल में? अजातशत्रु काल, अजातशत्रु के शासनकाल में। द्वितीय अगर पूछे कि द्वितीय बौद्ध संगति कहाँ पर हुई थी, तो वैशाली में हुआ था कालाशोक के समय में। तीसरा पूछे कि तृतीय बौद्ध संगति कहाँ पे हुआ था? पाटलिपुत्र में अशोक के समय में हुआ था। और चौथा ये कनिष्क के समय में होता कुंडलवन कश्मीर में। ठीक है, उम्मीद करता हूँ ध्यान में रखिएगा। आगे यहाँ पे कि निम्न में से किस भारतीय दर्शन ने परमाणु सिद्धांत का प्रतिपादन किया था? ऑप्शन आपके सामने इस प्रकार है, पहला योग, दूसरा न्याय, तीसरा सांख्य और चौथा वैशेषिक। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, वैशेषिक। देखिए फ्रेंड्स, परमाणु दर्पण जो है, सॉरी परमाणु दर्शन जो है, इनका सिद्धांत वैशेषिक दर्शन कनाद द्वारा प्रतिपादित किया गया था। कनाद आपने नाम सुना होगा, ठीक है, कनाद, कनाद का। तो कनाद के द्वारा ही जो है ये वैशेषिक जो है दर्शन के बारे में बताया गया था और यहीं से परमाणु दर्शन का सिद्धांत लिया गया है। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। अगला है कि दिल्ली यानी किस दिल्ली सुल्तान ने रक्त एवं लौह की नीति अपनाई थी? इसका राइट आंसर होगा option number B Balban. Balban ने दिल्ली जो कि रक्त एवं लौह की नीति थी उनको अपनाई थी बलबन ने। देखिए रक्त एवं लौह की नीति, इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब यह होता है कि जो शत्रु होते हैं उनके प्रति कठोर नीति अपनाना, ये रक्त एवं लौह की नीति कहलाता है। ठीक है, जो कि दिल्ली सुल्तान में बलबन ने अपनाया था। ठीक है, उम्मीद करता हूं ध्यान में रखेगा। नेक्स्ट है, कौन सा मध्यकालीन भारतीय साम्राज्य व्यापक स्तर पर स्थानीय स्वशासन के लिए प्रसिद्ध था? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि चोल। चोल वंश का संस्थापक विजयालय था। ध्यान रखिएगा, चोल वंश का संस्थापक कौन था? विजयालय था। ठीक है, और ध्यान ये रखिएगा कि चोल वंश की जो राजधानी थी वो कहाँ थी? तंजौर में थी। उम्मीद करता हूं ये आपको समझ में आई होगी। चलिए अगला देखते हैं। अगला है प्राचीनकारी निम्न में से किससे संबंधित है? तो प्राचीनकारी जो है फ्रेंड्स, ये दीवारों में अर्ध कीमती पत्थर जड़कर फूलों की नक्काशी करना, ये कहलाता है प्राचीनकारी। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, किस मुगल शासक ने चित्रकारी के लिए कारखाने बनवाए थे? उम्मीद करता हूं कि इसका आंसर आप लोग जो है अधिकतर बच्चे गलत ही देंगे। ठीक है, तो इसका राइट आंसर का ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी। ठीक है, अकबर ने।
जो अकबर ने, जो कि ऐसे मुगल शासक थे जिसने चित्रकारी के लिए जो कि कारखाना बनवाए थे, ठीक है। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि चित्रकारी का स्वर्ण युग किस किसके शासनकाल को माना जाता है, तब आपको बताना है जहांगीर के बारे में, ठीक है। आपसे पूछे, फिर से एक बार सुन लीजिए, अगर आपसे पूछे चित्रकारी का स्वर्ण युग किसके शासनकाल को माना जाता है, तब जहांगीर बताना है। अगर आपसे ये पूछे कि चित्रकारी के लिए कारखाने किसने बनवाए, तब आपको बताना है अकबर के बारे में, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला देखते हैं, अगला है इनमें से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में सक्रिय भाग लिया। ऑप्शन आपके सामने इस प्रकार है, मैंने आपको बताया था कि ई नंबर तभी होगा जब या तो इनमें से कोई आंसर सही ना हो या फिर इनमें से दो कम से कम सही हो, तो इसका आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर ई होगा। चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे। देखिए नाना साहब जो थे ये कानपुर से थे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय में, बेगम हजरत महल लखनऊ से थे, मौलवी मौलवी अहमदुल्ला ये फैजाबाद से थे, बेगम जीनत महल ये दिल्ली से थे, यानी कि इसका आंसर सभी सही होगा, ठीक है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर ई राइट रहेगा। नेक्स्ट यहाँ पे किस अधिनियम के बारे में जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि हमें एक ऐसी कार दी गई थी जिसमें सब ब्रेक थे किंतु इंजन नहीं था, किस अधिनियम को कहा गया? तो 1935 के अधिनियम को, ठीक है, इनको 1935 के भारत सरकार अधिनियम को जवाहरलाल नेहरू ने कहा कि यह एक ऐसी कार है जिसमें ब्रेक तो है परंतु इंजन नहीं है, ठीक है, ध्यान रखिएगा आपके आंसर के लिए ये इंपॉर्टेंट रहेगा एक्स्ट्रा फैक्ट, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। अगला है यहाँ पे दांडी यात्रा कितने दिनों तक चली थी? तो दांडी यात्रा सभी को पता होगा ये 24 दिनों तक चली थी। चलिए मैं आपको डेट भी बताता हूँ। महात्मा गांधी ने दांडी यात्रा का प्रारंभ किया था कब? 12 मार्च 1930 ईस्वी को, ठीक है, कब? 12 मार्च 1930 ईस्वी को। अच्छा ये चली कब तक थी? ये चली थी आपका 6 अप्रैल, कब? 6 अप्रैल 1930 ईस्वी तक, यानी कि 24 दिनों तक दांडी यात्रा चलाई गई थी। ध्यान ये रखना है फ्रेंड्स, ये स्टार्ट किया गया था 12 मार्च 1930 को साबरमती से स्टार्ट किया गया था और ये 6 अप्रैल 1930 ईस्वी को दांडी में जाकर के समाप्त हुआ था। इसे ही हम लोग नमक सत्याग्रह के नाम से जानते हैं। ध्यान ये रखिएगा, यह यात्रा जो है नमक पर लगाए गए कर, अवैध कर के खिलाफ था, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। आगे यहाँ पे प्रसिद्ध गीत सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है कि रचयिता कौन है। यहाँ पे पूछा गया रचयिता के नाम, ठीक है। तो बहुत से बच्चे यहाँ पे राम प्रसाद बिस्मिल बता रहे होंगे, लेकिन ये राइट आंसर नहीं होगा क्योंकि आप बीपीएससी का क्वेश्चन हल कर रहे हैं तो आप इतना सिंपल नहीं समझिए, ठीक है। यहाँ पे पूछा गया है सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है कि रचयिता कौन है। तो देखिए फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ई, ठीक है। क्या होगा मैं आपको बताता हूँ। देखिए इस आपने नाम सुना होगा बिस्मिल अजीमाबादी, बिहार के क्रांतिकारियों क्रांतिकारी थे जिन्होंने 1921 ईस्वी में सरफरोशी की तमन्ना जो गजल है उनको लिखा था। किसने लिखा था? बिस्मिल अजीमाबादी, जो कि बिहार के क्रांतिकारी थे। इन्होंने ही कब लिखा था? 1921 में लिखा था सरफरोशी की तमन्ना, ये गजल है, इनको लिखा था। लेकिन ध्यान ये रखिएगा, इस गजल को जो कि प्रसिद्ध किया था, किसने किया था? राम प्रसाद बिस्मिल ने इनको प्रसिद्ध किया था। ठीक है, इस गजल को प्रसिद्ध राम राम प्रसाद बिस्मिल ने बनाया था। ठीक है, और यह गजल जो कि आज़ादी के संघर्ष के दौरान ये किया गया था, इसमें क्रांतिकारियों को नई ऊर्जा का संचार ये जो गजल करती थी। ठीक है, आगे यहाँ पे बंगाल विभाजन के प्रत्याघात के रूप में कौन सा आंदोलन शुरू हुआ था? तो आपको पता होगा कि जब बंगाल विभाजन हुआ था तो इसके बाद कौन सा आंदोलन शुरू हुआ था? स्वदेशी आंदोलन। बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। देखिए फ्रेंड्स, 19 जुलाई 1905 ईस्वी को 19 जुलाई 1905 ईस्वी को बंगाल विभाजन की घोषणा की गई थी, जिसमें 16 अक्टूबर 1905 ईस्वी को ये लागू हुआ था। ठीक है, ध्यान रखिएगा कब, देखिए मैं फिर से बता दे रहा हूँ, 19 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन की घोषणा हुई थी, लेकिन लागू जो हुआ था 16 अक्टूबर 1905 से हुई थी। ठीक है, बंगाल विभाजन के विरोध में संपूर्ण देश में स्वदेशी आंदोलन मनाया गया था। इस आंदोलन में भारत में जो भी बने माल थे उनका प्रयोग करने का सुझाव दिया गया और विदेशी माल को बहिष्कार करके साम्राज्यवादी ब्रिटिश को आर्थिक हानि पहुंचाने का प्रयास किया गया था इस आंदोलन में, जो कि स्वदेशी आंदोलन है। नेक्स्ट यहाँ पे इनमें से 1945-46 में दिल्ली में हुए आईएनए के मुकदमों के पक्ष में पेश हुए वकील का नाम क्या था? देखिए फ्रेंड्स, इसमें जो वकील थे इसका राइट आंसर होगा भूलाभाई देसाई। अब ये क्या है, आपने आजाद हिंद फौज का नाम सुना होगा, तो आजाद हिंद फौज के जो अधिकारी थे कर्नल प्रेम सहगल, कर्नल गुरु बख्श सिंह और मेजर जनरल शाहनवाज खान, इन पर संयुक्त रूप से मुकदमा चलाया गया था और इनके ही पक्ष में भूलाभाई देसाई ने वकालत की थी। ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि मैडम कामा ने भारत के त्रिरंगी स्वतंत्रता ध्वज को कहाँ फहराया था? तो इसका राइट आंसर होगा option number C, Stuttgart. Madam Cama जो थी वो आपको पता होगा कि मैडम भिकाजी कामा, इनका पूरा नाम क्या है? मैडम भिकाजी कामा। इनको हम लोग भारतीय स्वतंत्रता की जननी अथवा भारतीय स्वतंत्रता की माँ भी हम लोग कहते हैं। ये कई बार क्वेश्चंस पूछा गया है कि भारतीय स्वतंत्रता की जननी अथवा माँ किसे कहा जाता है, तो मैडम भिकाजी कामा को कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सी जोड़ी सही है? तो इसमें से ऑप्शन आपको दिया गया है, इसका राइट आंसर होगा option number B, C R Das. C R Das को हम लोग देशबंधु के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला देखते हैं, अगला है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा किस दिन पूर्ण स्वराज दिवस के रूप में घोषित किया गया था?
इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, 26 जनवरी 1930 ईस्वी को। ठीक है, वर्ष उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन के दौरान समाजवादी नेता जो कि जवाहरलाल नेहरू ने लाहौर में रावी नदी के तट पर राष्ट्रीय ध्वज को फहराया था फ्रेंड्स। और 26 जनवरी 1930 ईस्वी को, कब? 26 जनवरी 1930 ईस्वी को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वारा पूर्ण स्वराज दिवस मनाने की घोषणा की गई थी। आपको पता होगा कि इसी, इसी के कारण स्वतंत्रता जो, जो कि हम लोगों को स्वतंत्रता मिली, इसके बाद जो है इसी दिवस को हम लोग गणतंत्र दिवस के रूप में मनाने लगे। ठीक है, ध्यान रखिएगा, गणतंत्र दिवस के रूप में हम लोग 26 जनवरी को मनाते हैं ना, इसी दिन को हम लोग जो है 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के रूप में मनाने लगे आगे स्वतंत्र होने के बाद। ठीक है, ध्यान रखिएगा 26 जनवरी 1950 से। चलिए आगे देखते हैं। आगे बंगाल में द्विशासन प्रणाली किसके द्वारा लागू की गई? ये हर एक एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर का option number C, Robert Clive. Robert Clive द्वारा वर्ष सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में, कब? सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में द्विशासन प्रणाली की लागू की गई थी। और आपको ध्यान ये रखना है कि सत्रह सौ बहत्तर में, कब? सत्रह सौ बहत्तर में वारेन हेस्टिंग्स ने, किसने? वारेन हेस्टिंग्स ने ये जो द्विशासन प्रणाली थी इन व्यवस्था को समाप्त कर दिया गया। अच्छा, ये द्विशासन प्रणाली है क्या? तो इसके तहत जो है अधिकार जो होते थे वो अंग्रेज अपने पास रखते थे और जितना कर्तव्य होता था, जो भी कामकाज होता था वो भारतीयों पर थोप देते थे, जो भी जिम्मेदारी होता था वो भारतीयों पर थोपते थे। लेकिन अधिकार की बात करें तो वो अपने पास अंग्रेज रखते थे। वही है, यही है द्विशासन प्रणाली। और इनको कौन, किसने खत्म किया? वारेन हेस्टिंग्स ने। कब खत्म किया? सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में। लागू किसने किया? रॉबर्ट क्लाइव ने। कब किया? सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। ध्यान, एक और इंपॉर्टेंट ये बात होता है फ्रेंड्स कि वारेन हेस्टिंग्स जो थे वो बंगाल के पहले गवर्नर जनरल थे, सॉरी हाँ गवर्नर जनरल थे, भारत के सॉरी बंगाल के पहले गवर्नर जनरल थे कौन? Warren Hastings. वहीं बात करें हम लोग, वारेन हेस्टिंग्स एकमात्र ऐसे गवर्नर जनरल थे जिन पर महाभियोग का मुकदमा चलाया गया था। ठीक है, इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए। आगे है, इनमें से किसने अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में शिकागो में आयोजित धर्म संसद में भाग लिया था? यह आंसर सभी को पता होगा। ठीक है, आपको आंसर सभी को पता होगा, option number B right answer रहेगा, स्वामी विवेकानंद। ग्यारह सितंबर अठारह सौ तिरानवे ईस्वी को शिकागो में, शिकागो कहाँ पे है? तो अमेरिका में है, ध्यान रखिएगा कहाँ पे? अमेरिका में। तो ये ग्यारह सितंबर अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में शिकागो में आयोजित जो हुआ था धर्म सम्मेलन, उसमें स्वामी विवेकानंद ने भारत के तरफ से प्रतिनिधित्व किया था। ठीक है, और ध्यान ये रखना है कि स्वामी विवेकानंद का बचपन का नाम बहुत बार पूछा गया है, तो ध्यान ये रखिएगा कि स्वामी विवेकानंद के जो बचपन का नाम था वो क्या था? नरेंद्र, नरेंद्र दत्त। ठीक है, नरेंद्र दत्त, ये जो है इनके बचपन का नाम था।
चलिए, और एक बात और ध्यान रखिएगा कि स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। कब? अठारह ईस्वी में रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद के द्वारा की गई थी। ठीक है, ध्यान रखिएगा। और भारत का जो आध्यात्मिक गुरु माना जाता है वो भी स्वामी विवेकानंद को ही माना जाता है। नेक्स्ट, 1923 में स्वराज पार्टी का गठन किसने किया था? ये क्वेश्चन सभी एग्जाम में पूछे जाते हैं, चाहे बीपीएससी हो, SSC हो, रेलवे हो, सभी एग्जाम में। तो इसका राइट आंसर होगा सी, यानी कि सी आर दास और मोतीलाल नेहरू, इनके द्वारा ही स्वराज पार्टी की स्थापना 1923 में की गई थी। ध्यान ये रखिएगा कि असहयोग आंदोलन की समिति के बाद जो है कांग्रेस के विभिन्न नेताओं में असंतोष हो गया था। इसी विवाद को लेकर के मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास ने अलग होकर के स्वराज पार्टी का गठन किया था। इसका क्या उद्देश्य था? इसका मुख्य उद्देश्य यह था कि व्यवस्थापिका जो सभा है उनमें प्रवेश कर सरकार की जो नीति है ना उनको आलोचना करना था। ये इसी कारण से स्वराज पार्टी की स्थापना 1923 में सी आर दास और मोतीलाल नेहरू के द्वारा की गई। नेक्स्ट यहाँ पे कि प्रसिद्ध नाटक नील दर्पण, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि नील दर्पण जिसमें इंडिगो की खेती करने वाले किसानों के दमन का चित्रण किया गया है, की रचना किसने की है? तो ये इसका राइट आंसर का ऑप्शन नंबर डी, दीनबंधु। नील दर्पण की रचना किसने की? दीनबंधु। ये भी क्वेश्चन सभी एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो नील दर्पण नाटक जो है इनके रचनाकार दीनबंधु मित्र थे। यह नाटक नील विद्रोह पर जो है आधारित है, जो कि आपको पता होगा कि इसमें नील किसानों की दुर्दशा को बताया गया है। जाहिर सी बात है क्योंकि इसमें नील दर्पण के बारे में बताया गया है तो नील के जो किसान हो, हो, थे उनके दुर्दशा के बारे में बताया गया है। ध्यान ये रखना है कि नील का जो विद्रोह हुआ था कहाँ पर हुआ था? बंगाल में हुआ था। बंगाल में कहाँ पे हुआ था? नदिया जिला में हुआ था। और इसके प्रमुख नेता थे दिगंबर विश्वास और विष्णु विश्वास, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ 1760 ईस्वी में वांडीवास का युद्ध हुआ था। तो यह युद्ध किसके किसके बीच हुआ? अंग्रेजों के अंग्रेजों के द्वारा किसके खिलाफ लड़ा गया था? तो फ्रांसीसी के खिलाफ लड़ा, यानी फ्रांस के खिलाफ लड़ा गया। अर्थात वांडीवास का युद्ध 1760 ईस्वी में हुआ, किसके किसके बीच? अंग्रेज और फ्रांस के बीच, जिसमें फ्रांस की हार हुई थी। और इसी हार होने के बाद जो है यह तय हो गया था कि भारत में जो है किसका स्वामित्व होगा? अंग्रेजों का स्वामित्व होगा। ध्यान ये भी रखना है कि ये वांडीवास कहाँ पे है? तमिलनाडु में है, ठीक है। इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट है, निम्न में से किस अधिनियम ने भारत में पृथक निर्वाचन मंडल का आरंभ किया? तो भारत में पृथक निर्वाचन जो कि होने वाला था उसको कब आरंभ किया गया, किस अधिनियम के तहत? तो भारतीय जो परिषद अधिनियम 1909 है, इनके तहत भारत में पृथक निर्वाचन मंडल का आरंभ किया गया, ठीक है। फ्रेंड्स, इसमें इस अधिनियम को हम लोग मार्ले मिंटो अधिनियम के नाम से भी जानते हैं। 1909 के अधिनियम को हम लोग किस नाम से जानते हैं? और तो मार्ले मिंटो अधिनियम के नाम से जानते हैं। इस अधिनियम के तहत भारत में पृथक निर्वाचन की व्यवस्था की पहली बार अपनाई गई थी। ओके, चलिए अगला देखते हैं। अगला है 1831 में बुद्धों भगत के नेतृत्व में कोल विद्रोह किस क्षेत्र में हुआ था? इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए, कोल विद्रोह ये किस क्षेत्र में हुआ था ये पूछा गया, और किसके नेतृत्व में हुआ था? बुद्धो भगत के नेतृत्व में। कब हुआ था? 1831 ईस्वी में। ये हुआ था सिंहभूम में, ठीक है। कहाँ हुआ था? सिंहभूम में, ठीक है। चलिए आज के इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन है कि निम्न में से किस कॉलेज में गांधी जी ने पढ़ाई की थी? तो किस कॉलेज में गांधी जी ने पढ़ाई की थी? तो श्यामलाल दास, यानी कि सॉरी श्यामल दास कॉलेज भावनगर में इनकी पढ़ाई हुई थी, कॉलेज की पढ़ाई, ठीक है। आ, आपको पता होगा कि गांधी जी की जो प्रारंभिक पढ़ाई है वो कहाँ पे हुई थी? राजकोट में हुई थी शुरू। और मैट्रिक जो कि इन्होंने पास किया उसके बाद इन्होंने भावनगर के श्यामल दास कॉलेज में पढ़ाई की, जो कि कॉलेज की पढ़ाई की, ठीक है। और उसके बाद ये इंग्लैंड चले गए पढ़ाई करने के लिए। तो इस तरह से मैंने जो कि बीपीएससी में पूछे गए क्वेश्चन थे हिस्ट्री में वो मैंने करा दिया, ठीक है। और ये सेट नंबर वन है, क्या है? सेट नंबर वन, ये मैंने कंप्लीट करा दिया। उम्मीद करता हूँ कि ये रिवीजन या फिर आपने जो भी यहाँ से सीखा वो आपके एग्जाम के लिए हेल्पफुल होगा, ठीक है। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताइए। अगर आप लोग बिहार स्पेशल चाहते हैं वीडियो तो वो भी हमें कमेंट करके बताइए, मैं आपको प्रीवियस ईयर्स में एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में बिहार स्पेशल भी जीके करा दूंगा। जो भी आपको चाहिए आप बेझिझक कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। और अगर टेलीग्राम से ज्वाइन करना चाहते हैं तो टेलीग्राम पे जाइए और वहाँ पे सर्च कीजिए The Study Line ऑफिशियल और ज्वाइन कर लीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।